नमस्कार दोस्तों को ठीक करने के लिए और फंगल इंफेक्शन को होने से रोकने के लिए इट्राकिन पाउडर का उप्योग किया जाता है इट्राकिन पाउडर त्वचा पर जलन खुचली और त्वचा का पपड़ी बन कर उतरना आधी समस्याओं को ठीक करता है इसके अलावा गर्मियों के मौसम में फ्रिकली हीट होने पर भी इट्राकिन पाउडर का उप्योग किया जाता है फ्रिकली हीट गर्मियों के मौसम में होने वाली एक समस्या है फ्रिकली हीट होने पर कमर और गर्दन की त्वचा पर छोटे छोटे दाने हो जाते हैं जिनमें बहुत तेज जलन वह को ठीक करने वर रोकने में मदद करता है त्वचा पर फंगल इंफेक्शन होने पर त्वचा पर लाल धब्बे होना त्वचा पर दाध होना त्वचा पर खुजली होना और त्वचा पर जख्म होना आधी लक्षन दिखाई देने लगते हैं इसके अलावा फंगल होने पर हो सकते हैं, fungal infection शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है, fungal infection जांगो में भी हो सकता है, इसलिए जांगो के fungal infection को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर इट्राकिन पाउडर को लगाने की सला दे सकते हैं, इट्राकिन पाउडर त्वचा के fungal infection को ठीक करके त्वचा में जलन, खुझली और त्वचा के रैशिस को ठीक करने में मदद करता है, साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में इट्राकिन पाउडर की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नह और त्वचा पर सुई चुगने जैसी समवेदना ज्यादा होती है, या ऐसा कोई लक्षन लगातार बना रहता है, तो ये लक्षन इट्राकिन पाउडर की वजह से एलरजी होने पर भी हो सकते हैं, यदि आपको इट्राकिन पाउडर को लगाने के बाद ऐसा कोई लक्षन लगातार बना रहता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, अब हम डिसकस करेंगे की इट्राकिन पाउडर को कैसे लगाना रेकिमेंड़ होता है, इट्राकिन पाउडर को लगाने से पहले आपको प्रभावित एरिया को अच्छी तरह से धो ल एक बार से लेकर दो बार लगाने की सलाह देते हैं, डॉक्टर इट्राकिन पाउडर को दो सप्ता से लेकर चार सप्ता तक लगातार लगाने की सलाह दे सकते हैं, इट्राकिन पाउडर की डोज, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्त को साबुन से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए ताकि इंफेक्शन दूसरी जगह पर ना फैले दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि इट्राकिन पाउडर को लगाने की वजह से unwanted side effects होने का जोखिम अधिक हो जाता है फंगल इंफेक्शन एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को फैल सकता है इसलिए जब तक फंगल इंफेक्शन अच्छी तरह से ठीक न हो जाए तब तक संक्रमित व्यक्ति के कपडों और शारिरिक संपर् recommended नहीं है इसलिए इट्राकिन पाउडर को आख नाक मू और वजाइना के अंदर नहीं लगाना चाहिए अगर इट्राकिन पाउडर को लगाते समय यदी गलती से इट्राकिन पाउडर आखों में चला जाता है तो आपको तुरंत ही आखों को पानी से धो लेना चाहिए प् इत्राकिन पाउडर को लगाने की सला दे सकते हैं. विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका इट्राकिन पाउडर से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं